Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. So friend, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं LAST 48 HOURS में आपकी जो काउंसलिंग की लेटेस्ट अपडेट है। फिर चाहे वो आपके आज के जो हमारे मेन पॉइंट्स रहेंगे वो होंगे जो कर्नाटका में आपके चॉइस 1 2 3 4 को लेकर के कैंडिडेट्स को काफ़ी इश्यूज आ रहे हैं, काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं, मैम चॉइस 1 2 3 4 क्या था, और मतलब कि हमने जो प्रीवियस वीडियो बताई थी उसमें बताया भी था, जो बनाई थी वीडियो उसमें, लेकिन आज हम उसके बारे में थोड़ा सा और जानेंगे इन चॉइसेस के बारे में, और जो कर्नाटका का पेमेंट का है वो हमें कैसे करना है उसके बारे में भी आज के सेशन में हम बात करेंगे। साथ ही साथ यूपी का जो आप लोगों का सेकंड राउंड अभी प्रोसेस में है उसको लेके भी कैंडिडेट्स को जो काफ़ी डाउट्स आ रहे हैं, काफ़ी कन्फ्यूज़न हो रही है, उस उन डाउट्स के बारे में भी आज हम यहाँ पे ब्रीफ में डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ नोडल सेंटर को लेके भी कैंडिडेट्स के मन में डाउट आ रहे हैं, मैम नोडल सेंटर जाना है या नहीं जाना है, या जाना है तो उसकी डेट मैम कब से कब तक है, उसके बारे में बात करेंगे। और साथ ही साथ आपके ओवरऑल इंडिया में काफ़ी ऐसे स्टेट हैं जिनकी सेकंड राउंड का जो शेड्यूल है वो ऑफिशियल वेबसाइट्स पे रिलीज़ कर दिया गया है, जिनकी हमने प्रीवियस वीडियोस में बात भी की है, लेकिन अब जिनकी हमने बात नहीं की है, जो स्टेट्स हमारे पेंडिंग है सेकंड राउंड के लिए और उनका शेड्यूल आ गया है, उसकी भी आज के सेशन में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो आज के जो डाउट्स होंगे हमारे काउंसलिंग के वो सारे हम यहाँ पे क्लियर करेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। जिन स्टेट का हम लोगों ने बता दिया है, पहले डिस्कशन कर लिया, उसके बारे में बात नहीं करेंगे, आगे से हम लोग स्टार्ट करेंगे जो रहता है अभी हम लोगों का। जैसे आप लोगों का सिक्किम मणिपाल है, तो सिक्किम मणिपाल में आप लोगों का फ्रेश रजिस्ट्रेशन सिक्किम मणिपाल ने नहीं दिए हैं फर्स्ट राउंड में, आप लोगों को पता है सिक्किम मणिपाल आपका उन स्टेट में, उन यूनिवर्सिटी में आता है सिक्किम मणिपाल का कॉलेज, जिनमें जो आप लोगों के रजिस्ट्रेशन होते हैं वो आप लोगों के नीट के रिजल्ट से पहले ही हो जाते हैं। आपको जब रिजल्ट आता है तब स्कोर कार्ड सिर्फ अपलोड करना होता है। तो जो कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने फर्स्ट राउंड में अपने रजिस्ट्रेशन किए थे, और उन कैंडिडेट्स के लिए भी जो चाहते हैं कि वो, अ, नेक्स्ट ईयर के लिए अपनी काउंसलिंग करेंगे, तो अगर आप लोग सिक्किम मणिपाल की काउंसलिंग करना चाहते हैं तो इस बात को आप लोग ध्यान रखना कि सिक्किम मणिपाल में जो रजिस्ट्रेशन होते हैं वो नीट के एप्लीकेशन से पहले ही हो जाते हैं, आप लोगों के नीट के रिजल्ट से पहले ही हो जाएँगे और आपको उसी टाइम करना होता है। 500 रुपीज़ चार्जेस होते हैं रजिस्ट्रेशन के, वो आप लोगों को, अ, पे करने होते हैं। देन आफ्टर दैट आप लोगों को एप्लीकेशन प्रीव्यू, और जब रिजल्ट डिक्लेयर हो जाता है नीट का, तब आप लोगों को क्या करना होता है, तब आप लोगों को अपना स्कोर कार्ड जो है वो वेबसाइट पे जा करके अपलोड करना होता है, अपने कुछ डिटेल्स फिल करके। तो ठीक है, अब आप लोगों का देखिए आज इवनिंग में आप लोगों की 5 पी एम तक लास्ट डेट है। आप लोगों की कल लास्ट डेट थी, कल थर्टीन्थ ऑफ नवंबर था, क्योंकि आज आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा और आप लोगों का प्रोविजनल रिजल्ट आज आ जाएगा, फाइनल रिजल्ट कल आएगा। और जो पेमेंट होगी फिर आप लोगों को ऑनलाइन पेमेंट करनी है 16 टू 18, और ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर की लास्ट डेट है, आप लोगों को फिजिकल रिपोर्टिंग कर लेनी है आप लोगों को जाके, ठीक है। और सिक्किम मणिपाल में आप लोगों को पता है कि एक जनरल कोटा चलता है आप लोगों का, फिर नॉर्थ ईस्ट का कोटा चलता है और फिर मैनेजमेंट कोटा चलता है, जिसकी पेमेंट जो होती है वो अलग-अलग होती है। जनरल की जो होती है और नॉर्थ ईस्ट के कैंडिडेट की, उनकी पेमेंट 17 लाख होती है, लेकिन जो कैंडिडेट मैनेजमेंट के थ्रू सिक्किम मणिपाल की सीट जिन्हें मिलती है उनकी जो फीस होती है वो 32 lakh per annum only annual tuition fee होती है।
ठीक है। और फ्रेंड पौंडुचेरी स्टेट की बात करें तो पौंडुचेरी में आप लोगों को पता है अब तक कोई भी एक्टिविटी नहीं हो रही थी पौंडुचेरी में, लेकिन अब आप लोगों का सेकंड राउंड का शेड्यूल आया है। फर्स्ट एंड सेकंड दोनों का मर्ज होकर शेड्यूल आया है। सेकंड राउंड के शेड्यूल में भी सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन उन लोगों ने बोला है कि आप लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। आगे का प्रोसेस उन्होंने सेकंड राउंड का भी नहीं दिया है। सिर्फ आप लोग जब सनटेक की वेबसाइट सर्च करेंगे suntech dot G O V dot in, तो उस पर आप लोग देख सकते हैं कि वहाँ पे आपको जो शेड्यूल मिलेगा वो phase one and phase two, it's mean कि first round and second round दोनों का आप लोगों को वहाँ पे शेड्यूल जो प्रोवाइड हो जाएगा। लेकिन फर्स्ट एंड सेकंड राउंड का आगे का शेड्यूल सब आ, साथ में बाद में आएगा। अभी सिर्फ आप लोगों को ऑनलाइन एप्लीकेशन करनी है, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं जो हमारा अदर स्टेट है जिसमें काउंसलिंग की एक्टिविटीज़ जो है प्रोसेस में है। एमसीसी का आज प्रोविजनल रिजल्ट आ जाएगा और जैसे ही आप लोगों का जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद आप लोगों को सीट मिल जाएगी। देन आफ्टर दैट आप लोगों को ज्वाइनिंग करनी है। ज्वाइनिंग की डेट अभी डिक्लेयर नहीं हुई है। फोर्टीन एंड फिफ्टीन इन्होंने declaration of provisional result and commitment, commitment of reporting के लिए बोला है। तो आप लोगों का जैसे ही रिजल्ट आएगा इट्स मीन आप लोगों का जो आगे का ज्वाइनिंग का प्रोसेस होगा, जो ज्वाइनिंग का शेड्यूल होगा, वो भी वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिया जाएगा, चाहे नोटिस के थ्रू चाहे रोलिंग के थ्रू, जो भी होगा आपको हमारे कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू EduACS की इन्फॉर्म कर दिया जाएगा और हमारी वीडियो के थ्रू भी इन्फॉर्म कर दिया जाएगा, क्योंकि जब आप लोगों का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा तो आप लोगों को कट ऑफ भी जो है डीम्ड कॉलेजेस में कहाँ तक आपके सेकंड राउंड की कट ऑफ जो है वो पहुँच गई, और साथ ही साथ आपकी गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट में आपके AIIMS, B H U, E S I C के जो कॉलेजेस होते हैं आप लोगों के, जिपमर वगैरह, इन सब की सारी डिटेल्स में हम बात करेंगे वीडियो में जब हम लोग रिजल्ट के बाद की जो कट ऑफ वीडियो बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट अब हम लोग बात कर लेते हैं केरला में। आप लोगों को पता है कि वेब ऑप्शन यानी कि चॉइस फिलिंग जो है अभी आपकी ओपन है फिफ्टींथ नवंबर 10 AM, यानी कि कल मॉर्निंग में जो है वो उसकी लास्ट डेट है, और उसके बाद आप लोगों का नाइनटीन्थ नवंबर को जो है वो रिजल्ट वेबसाइट पे डिक्लेयर कर दिया जाएगा। पंजाब की हमने पहले से बात कर ली है। पंजाब में कैंडिडेट जब विलिंगनेस फील कर रहे हैं तो विलिंगनेस में एक प्रॉब्लम आ रही है कि जब आप लोग विलिंगनेस का मतलब हमने आपको बताया था कि आपने फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग की थी, सीट आप लोगों को अलॉट नहीं हुई थी, तो आप सेकंड राउंड में जाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको विलिंगनेस जो होता है वो सबमिट करना होता है, जिसमें आप लोगों को अगर आप सिर्फ गवर्नमेंट के लिए जा रहे हैं तो अलग अमाउंट रहता है, अदरवाइज गवर्नमेंट प्राइवेट बोथ दोनों के लिए जा रहे हैं तो वन लाख की पेमेंट आपको ऑनलाइन करनी होती है। आ, तो कैंडिडेट जब वो पेमेंट कर रहे हैं, कमेंट के थ्रू ये आया था मैसेजेस कि कैंडिडेट जब पेमेंट कर रहे हैं तो पेमेंट के दौरान उनकी विलिंगनेस तो सबमिट हो रही है, बट अभी उनका शो नहीं करा रहा है उनका अगेन। तो जब आप लोग लॉगिन करेंगे तो आप लोग जब लॉगिन करने के बाद आप लोगों का you have already paid amount नहीं शो करा रहा है, तो आप लोगों को सबमिट विलिंग उस पर जो इसके लिए भी आप जा रहे हैं गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट प्राइवेट बोथ दोनों के लिए, उस पर क्लिक करना है और सबमिट विलिंगनेस कर देना है। देन आफ्टर दैट आप लोगों का डन हो जाएगा, ठीक है। और चॉइस फिलिंग आपकी प्रोसेस में है, चॉइस फिलिंग का लिंक भी आप लोगों का एक्टिव हो चुका है। तेलंगाना में फर्स्ट राउंड का रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है।
झारखंड वगैरह की हम लोगों ने बात कर ली थी, तो झारखंड में आप लोगों की चॉइस फिलिंग की आज लास्ट डेट है और लक्ष्मी चंद्रा में भी चॉइस फिलिंग आपकी जो है वो आज से स्टार्ट हो जाएगी। नेक्स्ट अब हम लोग बात कर लेते हैं आईपीयू की। तो आईपीयू का हमने पहले डिस्कशन कर लिया था, ऑफलाइन काउंसलिंग होगी, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में है आप लोगों के, लेकिन अभी आप लोगों की ऑफलाइन काउंसलिंग का शेड्यूल जो है वेबसाइट पे नहीं आया है। एमपी स्टेट की भी हमने लास्ट प्रीवियस वीडियो में बात की थी। राजस्थान की बात करते हैं तो फ्रेंड राजस्थान की लेटेस्ट अपडेट आप लोगों की ये है, राजस्थान का जो आप लोगों का शेड्यूल है वो अभी आप लोगों का स्टॉप हो गया है, क्योंकि आप लोगों को पता है 14 से 19 तक की जो डेट थी जिसमें कैंडिडेट्स को जाके ऑफलाइन काउंसलिंग के लिए अप्लाई करना था, ऑफलाइन काउंसलिंग में जाना था, वहाँ पे जाके ऑफलाइन काउंसलिंग का जो प्रोसीजर था वो फॉलो करना था, लेकिन आप लोगों का ऑफलाइन काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो अभी स्टॉप कर दिया गया है। ये हमने आप लोगों को अपनी कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू भी इन्फॉर्म किया था, ठीक है। तो अभी कैंडिडेट के लिए हमने आपको नहीं जाना है राजस्थान, आपका रैंक वाइज शेड्यूल आएगा, न्यू शेड्यूल आएगा, किस रैंक को कब जाना है तो आप लोगों को उस टाइम जाना है। और हम लोगों को एक बात याद रखनी है कि डॉक्यूमेंट्स में हमारा एक एंट्री टिकट भी मेन होगा। एंट्री टिकट यानी कि आपका एक एंट्री पास होगा जो कि आप लोगों को लेके जाना होता है, जिसको दिखा के आप लोगों का जो है एंट्री होती है। अब हम लोग बात करते हैं अपग्रेड वाले कैंडिडेट की, कि जो सेकंड राउंड में अपग्रेड के लिए जा रहे हैं राजस्थान में, फर्स्ट राउंड में तो सीट मिल गई है बट सेकंड राउंड में अपग्रेड के लिए जाना चाहते हैं, तो अपग्रेड के लिए जो कैंडिडेट जाना चाहते हैं उनको जो डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, आपका देखिए जो आधार कार्ड होता है आपके, क्योंकि सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जमा हैं तो आपके पास अगर आधार कार्ड है तो आप उसकी photo copy, otherwise in normal documents की फोटो कॉपीज हमारे पास हमेशा अवेलेबल रहती है, तो आप आधार कार्ड अपना ले जाइएगा, ठीक है। आपको अपनी फ़ी रिसिप्ट ले जानी है। फ़ी रिसिप्ट में जब आप कॉलेज गए होंगे तो जो डीडी था उसकी जीरोक्स वगैरह फोटो कॉपी आपके पास होगा, वो आप ले जा सकते हैं। आपका जो फर्स्ट राउंड का एप्लीकेशन प्रीव्यू था, part one and part two both दोनों आप लोगों को लेके जानी है। एंट्री टिकट का वेबसाइट पे लिंक आएगा, एंट्री टिकट डाउनलोड करनी है, वो आप लोगों को लेकर के जानी है, ठीक है। और साथ साथ जो अलॉटमेंट आप लोगों का था, जो अलॉटमेंट लेटर आप लोगों का था, उसका भी आप लोग प्रिंट निकाल के ले जाइएगा। सारे डॉक्यूमेंट की थ्री थ्री कॉपीज ले जाइएगा। प्लस जो नीट में जो फोटो आप लोगों ने अपलोड की थी उसकी भी टेन कॉपीज़ फोटो की ले, ten copies in the sense ten photos ले जाइएगा, फोटो कॉपी नहीं, टेन फोटोज़ ले जाइएगा पासपोर्ट साइज वाली जो आप लोगों ने नीट में की थी। और जो उन कैंडिडेट ने न्यूली रजिस्टर्ड किया है सेकंड राउंड में, उनको तो अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, चाहे वो आपके education के डॉक्यूमेंट हैं, पार्ट वन है, पार्ट टू है, आप लोगों की टीसी है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट है, कैरेक्टर का सर्टिफिकेट है, गैप का सर्टिफिकेट है, क्योंकि ये सारे डॉक्यूमेंट्स मेन होते हैं। गैप सर्टिफिकेट यानी कि जब आपने ट्वेल्थ क्लियर की थी तो आपने ट्वेल्थ क्लियर करने के बाद नीट का एग्जाम कितनी बार दिया है, आपका फर्स्ट अटैम्प्ट था, सेकंड अटैम्प्ट था, सेकंड अटैम्प्ट था तो आपको बताना होगा कि आपने ये जो गैप पीरियड था, आप लोगों का ये गैप पीरियड क्यों था, ये आप लोगों को हंड्रेड रुपीज़ के स्टाम्प पेपर पे जो होता है वो नोटरी कराना होता है हंड्रेड रुपीज़ के स्टाम्प पेपर पे एफिडेविट बनवा के कि हमारा जो गैप था वो इस कारण था, वो आप लोगों को वजह देनी होती है, उन लोगों को एक वैलिड रीज़न देना होता है। ठीक है, सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को अपने अपने लेकर के जाने हैं। राजस्थान की बात हम लोगों ने कर ली, असम में चॉइस फिलिंग प्रोसेस में है, त्रिपुरा में आप लोगों का चॉइस फिलिंग जो है वो आप लोगों की कल यानी कि डन हो गई है, third eleven fifty nine P M last date थी। हिमाचल में आज कैंडिडेट का प्रोविजनल रिजल्ट जो है वो आप लोगों का कल चॉइस फिलिंग डन हो गई थी। प्रोविजनल रिजल्ट जो है वेबसाइट पर वो आप लोगों का कल यानी कि फिफ्टींथ ऑफ नवंबर को रिजल्ट वेबसाइट पर आएगा और फाइनल रिजल्ट सेवनटीन्थ को आएगा। बिहार स्टेट में आज से चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो गई है। बिहार में सिर्फ फर्स्ट राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन होते हैं, सेकंड में मॉपअप में नहीं होते हैं। मॉपअप में लास्ट ईयर नहीं हुए थे। अगर इस साल ऐसा कोई नोटिस आता है कि आप लोगों के फ्रेश रजिस्ट्रेशन होंगे या कुछ भी, तो आप लोगों को ज़रूर इन्फॉर्म किया जाएगा हमारे चैनल के थ्रू। ठीक है, अब नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं, बिहार में चॉइस फिलिंग प्रोसेस में है। हरियाणा के सेकंड राउंड का शेड्यूल का कैंडिडेट्स काफ़ी वेट कर रहे हैं, तो अभी तक शेड्यूल फ्रंट वेबसाइट पे नहीं आया है। शेड्यूल जब वेबसाइट पे आएगा तो बिल्कुल आप लोगों को इन्फॉर्म किया जाएगा, लेकिन अब तक वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे शेड्यूल जो है वो रिलीज़ नहीं किया गया है। अब हम बात कर लेते हैं कर्नाटका स्टेट की। तो कर्नाटका में कैंडिडेट्स को काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तो उसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए, चॉइस कर्नाटका में आप लोगों का रिजल्ट क्लियर हो गया है। अभी आप लोगों का ज्वाइनिंग प्रोसेस पेंडिंग है। ज्वाइनिंग प्रोसेस में आप लोगों को पेमेंट करनी है। पेमेंट के बाद आप लोगों को डिपॉजिट ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आप लोगों को के ई ए बैंगलोर जा करके अपने सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वहाँ पे उन लोगों को दे देने हैं, सबमिट कर देने हैं। देन आफ्टर दैट वो लोग आपको एक एडमिशन लेटर देंगे। एडमिशन लेटर मिलते ही आप लोगों को जो कॉलेज अलॉट हुआ है उस कॉलेज में जाके आपको अपना आगे का प्रोसीजर जो है वो फॉलो अप करना है। देन उनसे क्लासेस के लिए पूछ लेना है, क्लासेस वो आप लोगों को बता देंगे एंड आफ्टर दैट आप लोगों को अपने क्लासेस लेने चले जाना है कॉलेज में। अब हम बात करते हैं, कैंडिडेट को काफ़ी कंफ्यूजन हो रही है, मैम चॉइस वन टू थ्री फोर क्या है। तो देखिए, choice one two three four Karnataka का एक स्टेप है काउंसलिंग का, जिसमें उन्होंने जैसे हम सीट अगर लेना चाहते हैं, अपग्रेड करना चाहते हैं या रिज़ाइन करना चाहते हैं, तो इसको अलग-अलग पार्ट में उन लोगों ने डिवाइड कर रखा है, जिसे हम choice one, choice two, choice three and choice four बोलते हैं। तो चॉइस वन का आप लोगों का मतलब होता है कि जो कैंडिडेट सीट लेना चाहते हैं, मान लीजिए आपको कर्नाटक का कोई कॉलेज अलॉट होता है, हम ले लेते हैं ख्वाजा बंदे कॉलेज हो गया आपका कर्नाटक का, फीस हालांकि उसमें ज़्यादा है तो हम कम फीस वाला लेते हैं, बी जी एस बेंगलोर का कॉलेज हो गया आप लोगों का, ठीक है, तो वो आप लोगों को कॉलेज अलॉट हो गया। अब आप चाहते हैं कि आप वो कॉलेज ले लें, तो आपको चॉइस वन में आप आ जाते हैं कि मैं इंटरेस्टेड हूँ ये कॉलेज लेने में, क्योंकि जब आप लोग लॉग इन करते हैं तो आप लोगों से पूछता है कि are you interested in choice one two three and four. आप लोगों ने चॉइस वन किया कि yes I am interested interested for this college.
तो आप लोगों को चॉइस वन करने के बाद आगे का प्रोसीजर आप लोगों को फॉलो अप करना होता है। अभी सिर्फ वहाँ पे फिल करना था, देन आफ्टर दैट आप लोगों को कुछ नहीं करना था। आज से पेमेंट स्टार्ट हो गई आप लोगों की, लिंक अभी एक्टिव नहीं है फ्रेंड्स पेमेंट के लिए। चॉइस टू का मतलब होता है अपग्रेड करना है। इट्स मीन कि अगर मुझे बीजीएस जो बेंगलोर का कॉलेज है वो मेरे को मिल गया है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं अपनी सीट अपग्रेड करूँ कि अगर मुझे इससे बेहतर कॉलेज यानी कि इससे और भी अच्छा कॉलेज मेरे मार्क्स पे मुझे मिल जाता है तो मैं उस कॉलेजेस के लिए जाना चाहता हूँ जो मेरे को मिला है। तो आप चॉइस टू करेंगे। चॉइस थ्री का मतलब होता है कि मेरे को जो ये कॉलेज मिला है ये कॉलेज में मैं एडमिशन नहीं लेना चाहता हूँ, मैं अपग्रेड के लिए जाना चाहता हूँ। तो आपको चॉइस थ्री पे क्लिक कर देना है। और देन चॉइस फोर होता है कि जो कॉलेज मिला है मेरे को ये चाहिए ही नहीं, मैं रिज़ाइन करना चाहता हूँ कि मुझे कहीं और सीट मिल गई है या कोई भी रीज़न हो सकता है। तो चॉइस फोर का मीन होता है कि रिज़ाइन करना मैं चाहता हूँ, एग्जिट होना चाहता हूँ काउंसलिंग से, ठीक है। अब पेमेंट किनको करनी है, पेमेंट जिन्हें करनी है वो वो होंगे चॉइस वन वाले कैंडिडेट। आपको पेमेंट करनी है और आपको जा कर के रिपोर्ट करनी है फिफ्टीन एंड सिक्सटीन जो डेट है आप लोगों की के ई ए बेंगलोर में। अपग्रेड वाले कैंडिडेट को अभी रिपोर्टिंग के लिए फ्रेंड्स नहीं जाना है, इस बात का ध्यान रखना। अभी जो चॉइस टू वाले कैंडिडेट हैं जो अपग्रेड के लिए जाना चाहते हैं उन्हें रिपोर्टिंग के लिए नहीं जाना है, उन्हें अपने घर से सब कुछ अपने लैपी पे या जिस पे आप लोगों का डेस्कटॉप पे वर्क करते हैं उस पर पेमेंट करनी है आप लोगों को, ठीक है। पेमेंट आपसे कितनी लेंगे वो लोग, वो आप लोग कॉलेज वाइज होगी उन लोगों की, अलग अलग कॉलेजेस की आपको पता है अलग अलग फीस सारी आप लोगों की जो कर्नाटका के कॉलेज हैं उनमें मोस्टली कॉलेजेस में फ़ीस सेम है आप लोगों की nine lakh ninety four thousand four hundred and six rupees. लेकिन अभी अपग्रेड के लिए कितना जाएगा वो अमाउंट आप लोगों का अलग हो सकता है, तो वो आज से स्टार्ट हो जाएगा। बैंकिंग आवर्स नोट था, ठीक है, तो आप लोगों को आज से करना है। बैंकिंग आवर्स स्टार्ट हो गए हैं, बट अभी लिंक आप लोगों का डीएक्टिव है, लिंक अभी आप लोगों का एक्टिव नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आगे अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। और आज आप लोगों को पता है कि आज चिल्ड्रंस डे भी है, तो हो सकता है कि आप लोग का बैंक जो है वो क्लोज भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप लोगों का लिंक आज एक्टिव नहीं होगा तो हो सकता है लिंक कल तक एक्टिव हो। तो अभी आप लोगों को कम डाउन होकर के अपने कर्नाटका की ज्वाइनिंग पे ध्यान रखना है। लिंक एक्टिव नहीं होगा तो ध्यान रखते रहना है। अदर ऐप जो होते हैं आप लोगों के मोजिला फायरफॉक्स वगैरह, उस पर ध्यान रखिएगा। चॉइस टू वाले को पेमेंट करनी है, चॉइस थ्री वाले को कोई पेमेंट नहीं करनी है, और चॉइस फोर तो ऑब्वियस सी बात है कि आप रिज़ाइन कर रहे हैं तो पेमेंट क्यों ही करेंगे, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट पे चलते हैं छत्तीसगढ़। तो फ्रेंड छत्तीसगढ़ की हमने एक चीज़ देखी थी वेबसाइट पे कल, छत्तीसगढ़ पे कोई शेड्यूल नहीं आया है। छत्तीसगढ़ पे बस राउंड टू की चॉइस फिलिंग जो है वो स्टार्ट हो गई है। किसी भी प्रकार प्रकार की कोई रोलिंग, कोई शेड्यूल नहीं वेबसाइट पे रिलीज़ किया गया है, सिर्फ चॉइस फिलिंग स्टार्ट हुई है। तो जिन कैंडिडेट ने छत्तीसगढ़ में काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया था वो लोग जाएं अपनी चॉइस फिलिंग के लिए लॉगिन करें। आप लोगों की चॉइस फिलिंग हो रही है तो आप लोग वहाँ पे जाके अपनी चॉइस फिलिंग कीजिए। महाराष्ट्र में भी सेकंड राउंड की काउंसलिंग का काफ़ी वेट हो रहा है, कमेंट्स आते हैं मैम महाराष्ट्र का सेकंड राउंड कब से स्टार्ट होगा, कब से स्टार्ट होगा, और क्या हमें अगर डीम्ड कॉलेजेस हैं जो महाराष्ट्र के, जैसे डॉक्टर डी वाई हो गया और भी आपके महाराष्ट्र के कॉलेज हैं, तो क्या हमें महाराष्ट्र से मैम महाराष्ट्र के लिए अप्लाई करना है? नहीं, आप लोगों को डीम्ड यूनिवर्सिटी जो होती हैं उनका पूरी जो काउंसलिंग हैंडल करती है वो एमसीसी के पोर्टल हैंडल करता है, M C C dot N I C dot in.
49 ओवरऑल इंडिया में आपकी डीम्ड यूनिवर्सिटी है, जो आपकी साउथ से लेके वेस्ट, नॉर्थ, ईस्ट सारे ओवरऑल इंडिया में अलग अलग जगह पे सिचुएटेड है, एस्टेब्लिश्ड है, ठीक है। तो उनकी काउंसलिंग हैंडल करना एमसीसी का काम है। महाराष्ट्र एक क्लोज स्टेट है, अदर स्टेट के बच्चे काउंसलिंग नहीं कर सकते हैं। महाराष्ट्र में सिर्फ महाराष्ट्र के कैंडिडेट्स काउंसलिंग कर सकते हैं। तो महाराष्ट्र में अभी सेकंड राउंड का शेड्यूल नहीं आया है। वैसे भी आप डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए जाना चाहते हैं तो डीम्ड में आपको एमसीसी के पोर्टल से काउंसलिंग करनी होती है। कुछ कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो कि स्टेट को मौका देते हैं, स्टेट के कैंडिडेट्स को, कि जो वहाँ के कॉलेजेस हैं उनमें स्टेट की भी सीट आए, जिसमें से आपका कर्नाटक का कॉलेज है, अनापोया मेडिकल कॉलेज हो गया आपका कर्नाटक का, उसमें यह है कि स्टेट के लिए भी वो चलता है, लेकिन आपका महाराष्ट्र में ऐसा नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। वेस्ट बंगाल की बात करें तो वेस्ट बंगाल में आपका शेड्यूल जो है वो एक्सटेंड हो गया है। हमने आपको बताया था शेड्यूल जो था आप लोगों का एक्सटेंड हो गया है, आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तक डन हो गया था, चॉइस फिलिंग आप लोगों की प्रोसेस में थी, लेकिन वेस्ट बंगाल की official website W B M C C dot N I C dot in पे फ्रेंड्स कल इवनिंग में नोटिस आया था कि आप लोगों को जो करना है अभी वो शेड्यूल है वो एक्सटेंड हो गया है ड्यू टू, क्योंकि एमसीसी का जो राउंड टू था वो एक्सटेंड हो गया था, रिजल्ट जिस दिन आना था उस आप लोगों की जिस दिन चॉइस फिलिंग स्टार्ट होनी थी नहीं हुई थी, डेट को जो था और आगे इंक्रीज कर दिया गया था, लॉकिंग जिस दिन होनी थी, ठीक है। तो ये रीज़न उन लोगों ने दिया था। तो अभी आप लोगों के फ्रेश रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे सेकेंड राउंड के लिए सेवनटीन नवंबर से टिल फोर पी एम और eighteen of November, one day का आप लोगों के पास टाइम होगा। आफ्टर पेमेंट आप लोगों को पता है इस साल सभी कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वेस्ट बंगाल में जाना है। और इस साल आपके ओवरऑल इंडिया में जितनी भी मेडिकल की काउंसलिंग होती है, काफ़ी स्टेट के रूल्स हैं जो काफ़ी चेंज हो गए हैं, ठीक है। तो अभी हम लोगों को वेस्ट बंगाल का एक वेस्ट बंगाल एक बार अगेन फिर से टाइम दे रहा है रजिस्ट्रेशन करने का, चॉइस फिलिंग करने का, वहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाने का। आगे का शेड्यूल अभी नहीं आया है। ये जो रेड है उसका रीज़न यही है क्योंकि ये हमारा पहले वाला शेड्यूल था, तो इसके मुताबिक अभी चीज़ें नहीं होंगी आप लोगों की। अभी जब आप लोगों का अब न्यू शेड्यूल आएगा कि रजिस्ट्रेशन के बाद वेरिफिकेशन के बाद आप लोगों को पेमेंट कब से करनी है, पेमेंट चॉइस फिलिंग कब से करनी है, ठीक है। उत्तराखंड में अभी सेकंड राउंड का शेड्यूल नहीं आया है। सेकंड राउंड के लिए कमेंट आ रहे थे मैम सेकंड राउंड का शेड्यूल उत्तराखंड का आ गया, बताइए। नहीं, अभी सेकंड राउंड का शेड्यूल वेबसाइट पे डिक्लेयर नहीं हुआ है। जब भी फ्रेंड्स देखिए सेकंड राउंड का शेड्यूल या ओवरऑल इंडिया में मेडिकल काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी आप लोगों की एक्टिविटी आती है, हमारी पूरी कोशिश रहती है कि हम आपको अपने चैनल के थ्रू सारी चीज़ें इन्फॉर्म करें, फिर चाहे वो आपके काउंसलिंग के नोटिस हों, चाहे फिर वो आपके रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद कट ऑफ हो। हमारी पूरे यही कोशिश रहती है कि जितना जल्दी हो सके हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं, हमारे जो कैंडिडेट्स हैं जो कि हमारा चैनल देखते हैं, उनको हम सारी इन्फॉर्मेशन दें। तो अभी तक नहीं आया है, आएगा तो आपको हमारे कम्युनिटी पोस्ट के थ्रू वीडियो एस की और वीडियो के थ्रू भी इन्फॉर्म किया जाएगा। अब हम चलते हैं यूपी की तरफ। तो यूपी में आप लोगों की डेट जो थी इंक्रीज़ हो गई थी, किसकी आप लोगों की डेट जो इंक्रीज़ हुई है वो हुई थी आप लोगों की फर्स्ट राउंड की ज्वाइनिंग की जो थर्टीन डेट थी, लेकिन आप लोगों को पता है सैटरडे संडे पड़ गया था, जिस कारण बैंक से कैंडिडेट डीडी नहीं बनवा पा रहे थे, तो उसका जो शेड्यूल था वो अभी आप लोगों का फोर्टीन यानी कि आज हो गया है, ठीक है। सेकंड राउंड की बात करते हैं यूपी में, तो सेकंड राउंड के रजिस्ट्रेशन की आज लास्ट डेट है आफ्टरनून टू पी एम तक। और कमेंट्स में आ रहे हैं कि मैम क्वालिफाइंग एग्जाम मार्कशीट में क्या अपलोड करना है, तो क्वालिफाइंग एग्जाम मार्कशीट में ऊपर आपको अगर इंटरमीडिएट शो हो रहा है, इन बातों का ध्यान रखिएगा क्योंकि फर्स्ट राउंड में काफ़ी ज़्यादा इन चीज़ों को लेके काउंसलिंग में प्रॉब्लम हुई है कैंडिडेट्स को। अगर इंटरमीडिएट मार्कशीट शो हो रहा है, इट्स मीन ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी है आप लोगों को। कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को, कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को अपना वहाँ पे अपलोड कर देना है। और इसके बाद डोमिसाइल में, डोमिसाइल आप लोगों को पता है यूपी ने नोटिस दिया, रिलीज भी किया था कि डोमिसाइल जो है मैंडेटरी है। आप किसी भी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं बट आप लोगों के पास डोमिसाइल जो है वो होना चाहिए, इट इज़ मैंडेटरी, ओके। और आप लोगों के अपग्रेड के लिए, अपग्रेड के लिए कमेंट आया था कि मैम फर्स्ट राउंड में हमने काउंसलिंग की थी, सीट अलॉट नहीं हुई है, सेकंड राउंड में फ्रेश रजिस्ट्रेशन, फ्रेश आप लोगों को रजिस्ट्रेशन फ़ी और फ्रेश सिक्योरिटी सबमिट करनी है क्या? तो नहीं, आप लोगों ने अपनी काउंसलिंग की थी, आप लोगों को सीट अलॉट नहीं हुई है, तो इसमें आप लोगों की कुछ भी वो नहीं है। आप लोगों को सेकंड राउंड में चॉइस फिलिंग करनी है उसी आईडी पासवर्ड से। अपग्रेड के लिए अगर आप लोग जाना चाहते हैं तो अपग्रेड का रूल आप लोगों को पता है, हमने कई बार आप लोगों के साथ बा-, बात भी की है कि अपग्रेड का मीन आप लोगों को अपग्रेड का कोई नोटिस वगैरह या कहीं लिंक पे क्लिक नहीं करना होता, डिटेल फिल नहीं करनी होती। अपग्रेड के लिए हम लोगों को जो करना होता है, जो कॉलेज अलॉट होता है, अगर हमारा मन है कि हम इससे, हमें लगता है कि इससे और भी अच्छा कॉलेज हमें मिल सकता है, या काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट के रीज़न होते हैं कि मैम काफ़ी दूर हो रहा है, हमारे घर के पास में है, हमारे नियर में है, तो हमें वो चाहिए, तो आप लोगों का जो भी रीज़न हो, आप लोगों को कॉलेज लेने जाना होता है, वहाँ पे बोलना होता है कि हम अपग्रेड के लिए जाना चाहते हैं, तो आपकी जितनी पेमेंट है वो पेमेंट होती है। और सेकंड राउंड में फिर आप लोगों को बस चॉइस फिलिंग करनी होती है और कुछ नहीं करना होता। अपग्रेड में यही होता है, आप लोगों को बस जाके कॉलेज को लेकिन ज्वाइनिंग के टाइम बताना होता है कि are you interested for upgradation, ठीक है। तो आपको फिर अपग्रेड के लिए जाना होता है, अपग्रेड आपका हो जाता है, आप कॉलेज को बता देते हैं, तो उसके बाद सेकेंड राउंड में आप लोगों को अपनी चॉइस फिलिंग फिल करनी होती है, ठीक है। तो यही आप लोगों का रूल रहता है। और एक और था कि मैम फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग की थी गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट के लिए जाना चाहते थे, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ सबमिट कर दिए थे गवर्नमेंट के लिए, लेकिन अब प्राइवेट के लिए इंटरेस्टेड हैं, प्राइवेट कॉलेजेस की काउंसलिंग करना चाहते हैं, तो अभी उसके लिए क्या करना होगा, लिंक तो मैम एक्टिव नहीं है एडिटिंग का कि अगर हम टू लाख की पेमेंट करना चाहते हैं तो यस बिल्कुल, मतलब सही बात है कि एडिट का कुछ भी नहीं है कि जिन कैंडिडेट्स ने थर्टी थाउजेंड किए थे और वो प्राइवेट के लिए जाना चाहते हैं, नोटिस जब हमने लास्ट टाइम डिस्कशन किया था तो उसमें मेंशन है कि आप लोगों को अगर जाना चाहते हैं तो कर सकते हैं, टू लाख की सिक्योरिटी सबमिट करनी होगी। तो उसके लिए आप लोगों ने जो नोडल सेंटर चूज़ किया था ना, आपके नियर में जो नोडल सेंटर था या आपने जो भी नोडल सेंटर चूज़ किया था, उनके नोडल ऑफिसर की की जो लिस्ट आई थी उसमें जो कॉन्टैक्ट नंबर है एक बार उन पे कॉल कीजिए, क्योंकि एडिट के लिए कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है वहाँ पे पेमेंट के लिए।
ठीक है, तो आप लोगों को बस यही करना है और आप लोगों को अगर नियर में है तो वहाँ पे नोडल सेंटर पे जाके विजिट करनी है। आगे का प्रोसेस आप लोगों को वो बताएंगे, हो सकता है ऑफलाइन वो लोग किसी लिंक वगैरह पे अपना जो उनका होगा उस पर अपना प्रोसेस स्टार्ट करें। तो आप लोगों को ऐसे करना होगा, एक बार आप लोगों को जाके अपना नोडल ऑफिसर जो है उनसे कंसल्ट करने की इस चीज़ के बारे में ज़रूरत है। ठीक है, और आप लोगों के जो पूरी सेपरेट वीडियो में हमने शेड्यूल तो पूरा डिस्कस कर लिया, शेड्यूल डिस्कस नहीं करेंगे, जो कैंडिडेट्स के डाउट थे सिर्फ वही डिस्कस करेंगे। अपग्रेड को लेकर के थे, अपलोडेशन को लेकर के थे। मैम क्या नोडल सेंटर पे हमें जाना है? नहीं, आप लोगों को नोडल सेंटर पे नहीं जाना है। काउंसलिंग के यूपी में रूल चेंज हुए हैं इस साल से कि आप लोगों को ऑनलाइन प्रोसेस करना है, तो आप लोगों को नोडल सेंटर पे नहीं जाना है, ऑफलाइन ही प्रोसेस करना है आप लोगों को, सॉरी ऑनलाइन ही प्रोसेस करना है आप लोगों को, सारा प्रोसेस ऑनलाइन ही करना है। सिक्योरिटी वगैरह आप लोगों के पास डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाली मेल अगर आती है your document is not verified, या आपके डॉक्यूमेंट कुछ भी मेल आती है, इसी टाइप की मेल आई थी कि your document is not verified, तो उस कंडीशन में आपको अपने नोडल सेंटर पे जो आपने चूज़ किया था उस पर जाना होगा, वहाँ पे जाके अपने डॉक्यूमेंट्स में, क्योंकि काफ़ी कुछ कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिन्होंने कुछ कारणवश ट्वेल्थ जो है टू टाइम्स की थी, तो उनके डॉक्यूमेंट के अब वो ट्वेल्थ की मार्कशीट मांग रहे हैं इंटरमीडिएट की, तो उसमें कैसे हम लोग दिखाएंगे कि ट्वेल्थ दो बार की है। अगर हम लोग मर्ज भी कर लेते हैं जेपीजी फाइल्स को तो वो क्लियर नहीं आ रहा है, क्योंकि उन लोगों का फॉर्मेट है, हमें हंड्रेड के बी में चाहिए, तो वो क्लियर नहीं आ रहा है। तो उस कंडीशन में हो सकता है कि आपके पास मेल आए कि your document is not verified, या आपके पास कोई मैसेज आए, ठीक है। तो उस कंडीशन में आप लोगों को अपने जो नोडल सेंटर है जो आपने चूज़ किया है वहाँ पे जाके विजिट करना है, वहाँ पे जाके सारी चीज़ें अपने डॉक्यूमेंट्स दिखाने हैं, फोटो कॉपीज डॉक्यूमेंट्स की ले जाना अच्छी बात होती है, लेकिन ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ले जाने होते हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स से ही सारी चीज़ें क्लियर होती हैं, ठीक है। तो आप लोगों को अपने सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह लेके फिर वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए जाना होगा। तो यही सारे डाउट्स थे कैंडिडेट्स को जो आ रहे थे, तो वही हमारी आज के इस सेशन में जो कोशिश थी यही थी कि आप लोगों के जो डाउट्स थे वो क्लियर करें, क्योंकि कर्नाटक एंड यूपी में आप लोगों को पता है कि ओवरऑल इंडिया से यूपी कर्नाटका में काफ़ी कैंडिडेट जाते हैं और इन्हीं दो स्टेट में कैंडिडेट्स को काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न जो है वो फेस करनी पड़ती है at the time of counselling. और अब तो काउंसलिंग प्रोसेस में है, यूपी में तो फर्स्ट राउंड का ज्वाइनिंग चल रहा है और सेकंड राउंड का प्रोसेस भी चल रहा है और दोनों की ही आज लास्ट डेट है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जो भी न्यू नोटिस आएंगे, इन्फॉर्मेशन आएगी, कुछ लिंक आता है, कुछ भी मेडिकल से रिलेटेड आप लोगों का नोटिस आएगा, कुछ भी डिटेल्स आएंगी तो आपको EduACS एम्ब्रोसिया के चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। यही पूरी अभी आपकी ओवरऑल इंडिया में काउंसलिंग की लेटेस्ट अपडेट है जो कि लास्ट टू डेज़ में आप लोगों की ऑफिशियल वेबसाइट पे डिक्लेयर की गई है। NEET UG PGI से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और आपका आज एमसीसी का रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद आप लोगों को कट ऑफ की भी एक वीडियो है जो कि प्रोवाइड की जाएगी कि कितना चेंजेस आप लोगों का काउंस आप लोगों का फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड में आया है और कट ऑफ आपकी कहाँ तक रही है और साथ साथ मॉपअप अब जो होगा उसमें कट ऑफ आप लोगों की कहाँ तक पहुँच पाएगी। ठीक है friend, thank you for watching this video and all the very best for your NEET counselling activities.